Hello friend, plot size 30 feet by 30 feet, facing south का प्लान स्क्रीन पर आपके सामने है। एज पर वास्तु प्लान तैयार किया गया है। इधर देखिए अग्निकोण में किचन का प्रावधान किया गया है और ये स्टेयर केस है, दो फ्लाइट में बटा हुआ है। यहाँ ट्रेड की चौड़ाई 10 इंच है और राइजर 6 इंच रखना है। यहाँ लैंडिंग ऐसे सिक्स फीट आ रहा है और ऐसे फोर फीट आ रहा है। इस जगह पर भी साढ़े तीन फीट आ रहा है यहाँ, और एक डोर यहाँ देना है। आप इसके नीचे से भी एंट्री ले सकते हैं। और ऐसे देखिए छोटा सा बरामदा बन रहा है। प्लिंथ हाइट यहाँ पर भी टू फीट सिक्स इंच ऊपर रखा गया है। ये बरामदा यहाँ से लेकर के यहाँ तक फाइव फीट सिक्स इंच है, जबकि ये ऐसे सिक्स फीट है। किचन में D two two feet six inch by one feet sorry seven feet का है। यहाँ W three three feet by two feet रखना है। और ये कुकिंग प्लेटफॉर्म टू फीट की चौड़ाई में देना है। टू फीट बाय सिक्स, ये ऐसे सिक्स फीट होगा और ऐसे टू फीट होगा। यहाँ एक सेल्फ का प्रावधान किया गया है जिसका डेप्थ रखा हुआ है एक फीट छः इंच और यहाँ से लेकर के यहाँ तक थ्री फीट वन इंच आ रहा है। डाइनिंग हॉल देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक नाइन फीट सिक्स इंच है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक एलेवन फीट है। और इस जगह पर six feet by four feet six inch का विंडो का प्रावधान किया गया है, जबकि ये कट ऐसे एलेवन फीट है और ऐसे टू फीट सिक्स इंच है। पीछे एक स्टडी रूम है नाइन फीट वन इंच और ऐसे एट फीट है ये। इसमें एक three feet six inch by one feet three inch का सेल्फ देना है। D one three feet by seven feet का है। देखिए यहाँ डब्ल्यू सी और बाथ अलग अलग कर दिया गया। डब्ल्यू सी का साइज है four feet by four feet, जबकि बाथरूम का साइज है five feet four feet by five feet का। दोनों जगह डी टू का प्रावधान किया गया है। यहाँ और यहाँ वेंटिलेटर देना है two feet six inch by one feet three inch का, जबकि ये बेडरूम का साइज ऐसे टेन फीट और ऐसे ट्वेल्व फीट है। इसमें भी एक इधर three feet six inch by one feet nine inch का सेल्फ का प्रावधान किया गया है और यहाँ पर three feet seven inch by four feet six inch के विंडो का प्रावधान किया गया। और एक दूसरा बेडरूम यहाँ देखिए है, ये भी ऐसे दस फीट है और ऐसे ट्वेल्व फीट है। इसमें भी three feet six inch by one feet nine inch के सेल्फ का प्रावधान किया गया है। यहाँ five feet by four feet six inch के विंडो का प्रावधान किया गया है। इस रूम में भी इस जगह पर एक five feet by four feet six inch के विंडो का प्रावधान किया गया है। पतली वाली दीवार सभी पाँच इंच की मोटाई में है, जबकि मोटी वाली दीवार दस इंच की मोटाई में है। प्लिंथ तक ऐसे सभी दीवार को दस इंच रखना है। इस पर आप ground floor, first floor, second floor as per requirement जा सकते हैं। इस जगह पर यह देखिए बीम का प्रावधान करना है सीलिंग हाइट पर, यानी इसमें ये सीलिंग हाइट पर देना है, बीच में लिंटर लेवल पर नहीं देना है, सीलिंग हाइट पर होगा। तो फ्रेंड यही था प्लान, मिलते हैं अगले प्लान के साथ। Thank you.